Hi guys, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? आज मैं बनाऊंगी आलू गोभी की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एक रेसिपी। तो उसके लिए आपने यहाँ पे ले लिया आलू और गोभी को। अब हम एक पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ के प्याज को ले लिया है। यहाँ से 10 से 12 लहसुन ले लेंगे, एक टुकड़ा ले लेंगे अदरक का छोटा सा, दो बड़े टमाटर डालेंगे, एक चम्मच साबुत जीरा डालेंगे, एक चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच साबुत मेथी के दाने और डालेंगे 10 से 12 ब्लैक पेपर। इन सभी को डाल लेने के बाद अच्छे से एक फ़ाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब हम ले लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे तेल। तेल जैसे हमारा गर्म हो जाए डाल देंगे इसमें गोभी। गोभी को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि हमारा कलर चेंज ना हो जाए। गोभी को हमने फ्राई कर लिया है। अब इसी तेल में हम दो चम्मच तेल और डाल लेने के बाद आलू डाल के फ्राई कर लेंगे। आलू का भी हमें कलर चेंज हो जाने तक फ्राई करना है। आलू को हम निकाल लेंगे। अब हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। डालेंगे स्टार अनिस, जावित्री, दो इलायची, दालचीनी और एक तेज़पत्ता। सभी को डाल लेने के बाद हम पहले फ्राई कर लेंगे। जैसे ही हमारे खड़े मसाले फ्राई हो जाए डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज को पतले पतले चॉप करके और फ्राई कर लेंगे हम दो तीन मिनट के लिए, जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए। तीन से चार मिनट हो गए, प्याज को हमने फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर। तीखा आप यहाँ पे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और मसालों को डाल लेने के बाद हम अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और इस साथ में डाल देंगे हम यहाँ पे टमाटर और प्याज का और मसालों का जो हमने पेस्ट बना के तैयार करा था। थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे जार में, जो कि हमारा बाकी लगा हुआ पेस्ट होगा वो भी हम ले लेंगे और तीन से चार मिनट के लिए हम फ्राई करेंगे जब तक कि जब हमारे मसाले से है जो तेल ना निकल जाए एक्स्ट्रा। मसाला हमारा भुन चुका है, साइड से तेल निकल चुका है, आप देख सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे फ्राई करे हुए आलू और गोभी। आलू और गोभी को हम मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आलू और गोभी को हमने अच्छे से मसालों के साथ भून लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। आज की जो ये सब्ज़ी है मेरी थोड़ी सी ग्रेवी वाली बनके तैयार होगी, तो यहाँ पे मैंने दो कप पानी ले लिया है। अगर आपको ड्राई बनाना हो तो आप थोड़ा सा पानी कम लीजिएगा। जैसे कि मैंने दो कप लिया है तो आप यहाँ पे एक कप ले सकते हैं। यहाँ पे आखिर में मैं डाल दूँगी आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उबाल आने के बाद हम इसे ढक के पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए, जब तक कि हमारा जो है आलू और गोभी सॉफ्ट ना हो जाए। और बीच बीच में आप चलाते भी जाइएगा। सात आठ मिनट हो गए, सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। हमारा आलू और गोभी भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। आखिर में डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। बस दो मिनट और हम पकाएंगे। धनिया पत्ता डाल लेने के बाद हम दो मिनट और इसलिए पकाएंगे जिससे कि हमारा जो धनिया पत्ते हैं उसका कच्चा स्वाद ना आए।
आखिर में यहाँ पे मैं डाल रही हूँ देसी घी। घी डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप ये वाला स्टेप स्किप कर सकते हैं। और देखिए बनके तैयार हो गई हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी आलू गोभी की रेसिपी। चावल दाल के साथ सर्व करके खाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।